हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Jharkhand JE के लिए general engineering के टॉप 15 क्वेश्चंस करेंगे। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है, according to I S twelve hundred the formwork shall be measured in. Question में पूछा है कि आपके I S बारह सौ के अनुसार फॉर्म वर्क यानी फर्माबंदी को किसमें मेज़र किया जाता है। ऑप्शंस आपको दिए हैं, टनेज में मेज़र करते हैं, लीनियर लेंथ में, स्क्वायर मीटर में या फिर क्यूबिक मीटर में। आपका जो फॉर्म वर्क होता है उसे मेज़र करते हैं स्क्वायर मीटर में। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो है, for cantilever beams the basic value of span to effective depth is. आपकी जो कैंटिलीवर बीम होती है उसके लिए पार्ट की प्रभावी गहराई से साधारणतः क्या अनुपात होता है। तो आपके कैंटिलीवर बीम के लिए स्पान की जो प्रभावी गहराई होती है वो होती है सेवन। और यहीं पर अगर आपसे पूछा जाता सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए तो वो होगी बीस, और कंटिन्यूअस बीम के लिए पूछा जाता तो वो होगी छब्बीस। और आप सभी के लिए एक ज़रूरी अनाउंसमेंट है कि आप Jharkhand JE की बेहतर तैयारी के लिए Civil engineering और general engineering के notes भी ले सकते हैं। ये notes आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे और ये आपके एग्ज़ाम्स में काफ़ी हेल्पफुल भी रहेंगे। Notes लेने के लिए आप इस WhatsApp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, one kilo watt hour energy is equal to. एक किलो वोट घंटा ऊर्जा निम्न के बराबर होती है। एक किलो जूल के बराबर होती है, सौ किलो जूल के बराबर होती है, छत्तीस सौ जूल के बराबर होती है या फिर छत्तीस सौ किलो जूल के बराबर होती है। एक किलो वोट घंटा ऊर्जा जो है वो बराबर होती है छत्तीस सौ किलो जूल के। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा।
क्वेश्चन नंबर फोर है, the first law of thermodynamics is law of. ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम है। ऑप्शंस आपको दिए हैं, कंजर्वेशन ऑफ मास, द्रव्यमान संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, संवेग संरक्षण, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी या फिर कंजर्वेशन ऑफ हीट। थर्मोडायनेमिक्स का जो पहला लॉ है वो आधारित है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the thickness of gusset plate should not be less than. Gusset plate की मोटाई किससे कम नहीं होनी चाहिए? छः एम एम से, आठ एम एम से, दस एम एम से या फिर चालीस एम एम से। तो गसेट प्लेट की जो मोटाई है वो आठ एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the air and fuel ratio of petrol engine is controlled by. Question में पूछा है पेट्रोल इंजन में वायु तथा ईंधन के अनुपात को कौन कंट्रोल करता है? कार्ब्यूरेटर से करते हैं, इंजेक्टर से करते हैं, गवर्नर से या फिर ऑल ऑफ द अबव इन सभी से। तो पेट्रोल इंजन में वायु तथा ईंधन के अनुपात को कंट्रोल किया जाता है कार्बोरेटर से। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Bernoulli equation is applied to. Bernoulli समीकरण जो है उसका प्रयोग किया जाता है वेंचुरीमीटर पर, पिटोट ट्यूब पर, ओरिफिस मीटर पर या फिर ऑल ऑफ द अबव इन सभी पर। तो बर्नौली इक्वेशन जो है वो अप्लाइड इन सभी पर है, वेंचुरीमीटर, पिटोट ट्यूब और ओरिफिस मीटर। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट है, the specific weight of water in M K S system is taken as. पानी का आपेक्षिक भार लिया जाता है किसमें? एम के एस सिस्टम में। एक ग्राम सेंटीमीटर क्यूब, एक हज़ार किलोग्राम मीटर क्यूब, एक हज़ार लीटर्स मीटर क्यूब या फिर इनमें से कोई नहीं। आपके एम के एस सिस्टम में पानी का जो है आपेक्षिक भार लिया जाता है एक हज़ार kilogram metre cube. Option B आपका सही रहेगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, which source is maximum electricity generated in the world. दुनिया में सबसे ज़्यादा बिजली किस स्रोत से उत्पादित की जाती है? पानी से, न्यूक्लियर पावर से, कोयले से या फिर सोलर पावर से। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो बिजली है वो उत्पादित की जाती है न्यूक्लियर पावर से। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, the following device could be used to measure discharge in a pipe flow. Pipe प्रवाह में विसर्जन मापने के लिए किस उपकरण का यूज किया जाता है? पिटो ट्यूब का करते हैं, वेंचुरी फिल्म का करते हैं, करंट मीटर का करते हैं या फिर ओरिफिस मीटर का करते हैं। तो आपके पाइप प्रवाह में डिस्चार्ज को मापने के लिए यूज करते हैं ओरिफिस मीटर का। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a dimensionless quantity. निम्नलिखित में से क्या एक विमा रहित मात्रा है? Strain, modulus of elasticity, shear force या फिर स्ट्रेस। तो आपकी जो स्ट्रेन है वो आपकी विमा रहित मात्रा है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, the mechanical test is done on which type of insulator. जो यांत्रिक टेस्ट होता है उसे किस प्रकार के कुचालक पर किया जाता है? सेकल टाइप पर, पिन टाइप पर, स्ट्रेन टाइप पर या फिर सस्पेंशन टाइप पर। तो यांत्रिक टेस्ट जो है वो किया जाता है सस्पेंशन टाइप कुचालक पर। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, इनकैंडेसेंट लैंप इज. ये एक ट्यूबलाइट है, बल्ब है, सोडियम लैंप है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये है आपका एक बल्ब। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, the metric system is called. Metric प्रणाली को और किस नाम से जाना जाता है? सीजीएस सिस्टम के नाम से, एमकेएस सिस्टम के नाम से, एसआई सिस्टम के नाम से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका मीट्रिक सिस्टम होता है इसे एसआई सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही रहेगा।
फिर आपका आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following material is commonly used for making magnetic recording tape. निम्नांकित में से किस सामग्री का यूज आमतौर पर चुंबकीय रिकॉर्डिंग टेप बनाने के लिए किया जाता है? फेरिक ऑक्साइड का, सिलिकॉन आयरन का, आयरन डस्ट का या फिर आयरन का। तो क्वेश्चन नंबर 15 का आप लोग आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।